हेलो, कैसे हो आप सभी? आई होप कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे, अपना, अपनी पढ़ाई का और फैमिली का अच्छे से ध्यान रख रहे होंगे। आज हम यहाँ पर indifference curve में Slutsky Method को करेंगे, जिसमें बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं। लेकिन आज इस वीडियो को देखने के बाद आपकी जो कंफ्यूजन है वो दूर हो जाएगी, आपको किसी भी प्रकार का कोई संदेह नहीं रहेगा। हमने सबसे पहले देखा कि indifference curve क्या होता है। आपने देखा कि जो indifference curve है वो एक तरीके से सर्कल के टाइप का होता है, यानी कि चूड़ीदार होता है। फिर हमने उसमें से एक हिस्सा निकाला जो कि कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन था, उसी हिस्से को हमने लिया, बाकी हिस्से को हमने छोड़ दिया, क्योंकि बाकी जो हिस्सा है वो एक रैशनल कंज्यूमर के हिसाब से सही नहीं है। फिर आपने इसकी अजम्पशन की, उसके बाद हमने इसकी फीचर्स की, वहाँ पर बताया कि दो indifference curve इंटरसेक्ट नहीं कर सकते, ना ही कोई भी indifference curve एक्स एक्सिस या वाई एक्सिस को टच कर सकता है। इन सब का हमने रीजन देखा। फिर हमने स्लोप ऑफ indifference curve किया जो कि मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन होता है। उसके बाद आपने बजट लाइन की, बजट लाइन की डेरिवेशन की, जो हमने इसका स्लोप निकाला उसकी डेरिवेशन की। फिर हमने देखा बजट लाइन के बाद कि कंज्यूमर इक्विलिब्रियम कहाँ पर होता है। फिर आपने देखा कि जो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम है, जहाँ पर हमारी बजट लाइन indifference curve को टेंजेंट करती है, वहीं पर कंज्यूमर का इक्विलिब्रियम होता है, क्योंकि उसी पॉइंट पर जो बजट लाइन है, बजट लाइन का जो स्लोप है और जो indifference curve का स्लोप है, दोनों एक दूसरे के इक्वल होते हैं, यानी कि marginal rate of substitution equal to price, price of X divide by price of Y, यानी कि मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन जो स्लोप है वो है indifference curve का, और दूसरा जो price of X divide by price of Y है वो स्लोप है बजट लाइन का। उसके बाद हमने देखा कि जो इनकम कंजम्पशन कर्व है वो क्या होता है। फिर हमने यहाँ पर इन, इनकम इफेक्ट देखा, इनकम इफेक्ट से देखा कि हमने इनकम कंजम्पशन कर्व को कैसे ड्रॉ कर सकते हैं। फिर उसके नेक्स्ट हमने देखा कि जो एंजल कर्व है वो भी हमारा इनकम कंजम्पशन कर्व से ही निकलता है। उसके बाद हमने सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट के लिए दो मेथड किए, जिसमें एक हमने किया हिक्स, दूसरा आज हम करने जा रहे हैं Slutsky। जो हिक्स का था मेथड है उसके अंदर जो है आपने देखा कि जो सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट, जो इनका, जो प्राइस इफेक्ट है उसको हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, एक सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट और एक इनकम इफेक्ट। फिर आपने वहाँ पर ये देखा कि सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट जो है वो ऑलवेज नेगेटिव होता है। और हाँ, एक और जो बात ध्यान रखने की है वो ये है कि प्राइस इफेक्ट को दो पार्ट में सबसे पहले वो Slutsky ने डिवाइड किया था। तो फिर उसके बाद आपने देखा कि सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट जो है वो ऑलवेज नेगेटिव होता है। फिर हमने इनकम इफेक्ट के बारे में जाना, हमने तीनों इफेक्ट पढ़े, हमने प्राइस इफेक्ट के बारे में देखा, फिर उसके बाद हमने सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट, फिर हमने इनकम इफेक्ट। इनकी सारी डेफिनेशन के बाद और इन सभी डायग्राम के बाद हमने हिक्स का डायग्राम किया, यानी कि हिक्स का जो सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट है, हिक्स के सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट में आपने देखा कि वो कंपनसेटिंग वेरिएशन के ऊपर बेस्ड है, यानी कि आप एक ही indifference curve पर जब आपके, जो है रियल इनकम इंक्रीज कर जाती है प्राइस डिक्रीज करने के कारण से, वापस जब आपसे वो रियल इनकम जो इंक्रीज हुई है वो वापस ले ली जाती है, तो उसके बाद भी आप सेम ही indifference curve पर रहते हो। और आपको पता है कि जो एक indifference curve होता है उसके ऊपर जो आपकी यूटिलिटी रहती है वो सेम रहती है, वो चेंज नहीं होती। उसके बाद आज हम कर रहे हैं Slutsky Method. जो Slutsky Method है, हमने देखा कि जो Slutsky है उन्होंने ही जो प्राइस इफेक्ट है उसको सेपरेट किया, एक सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट में और दूसरा इनकम इफेक्ट में। इससे पहले आपने देख लिया कि नॉर्मल गुड्स के केस में, इंफीरियर गुड्स के केस में, गिफिन गुड्स के केस में हिक्स का। अब हम देख रहे हैं Slutsky का जो मेथड है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट बॉक्स में बताइए कि आप कौन से टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं। अब आज हम यहाँ पर देखेंगे कि जो Slutsky Method है, जो Slutsky Method है वो क्या कहता है। Slutsky Method के अंदर आप देखोगे कि इसका जो indifference curve है Slutsky में, वो एक तो फर्स्ट बात ये है कि आप लोअर indifference curve से हायर indifference curve पर पहुँच जाओगे। तो इसका मतलब ये है कि जो Slutsky का जो मेथड है उसके अंदर आपकी जो यूटिलिटी है वो इंक्रीज हो जाएगी। स्टार्ट करते हैं हम Slutsky Method को। ओ एक्स पर हमने एक्स कमोडिटी को लिया है, ओ वाई पर हमने वाई कमोडिटी को लिया है। स्टार्टिंग में जो हमारी बजट लाइन है वो है पी क्यू।
उसके बाद जैसे ही प्राइस ऑफ एक्स डिक्रीज होते हैं, यानी कि प्राइस ऑफ एक्स अगर डिक्रीज होते हैं तो जो कंज्यूमर की रियल इनकम है वो इंक्रीज हो जाती है। जब रियल इनकम इंक्रीज होती है तो उसकी बजट लाइन पी क्यू से पी क्यू वन हो जाती है। अब यहाँ पर आप चेक कर सकते हो कि इसका स्लोप इंक्रीज हुआ या डिक्रीज हुआ। तो आप देखो लिखकर कि price of X price of Y, क्योंकि ये जो स्लोप है वो है बजट लाइन, यानी कि स्लोप ऑफ बजट लाइन, ये स्लोप ऑफ बजट लाइन है। तो जब प्राइस डिक्रीज होते हैं तो इसका स्लोप भी क्या होगा, डिक्रीज होगा। इस कारण से जो आपकी पी क्यू है, ये जो लाइन है वो पहले के कंपेयर में क्या हो जाएगी, फ्लैट हो जाएगी। आपकी पी क्यू लाइन थी, अब पी क्यू से आप चले जाओगे पी क्यू वन पर। पहले जो आपका इक्विलिब्रियम था वो किसी आर पॉइंट पर था, ये कोई आर पॉइंट है। अब जब आप इसकी इतनी कमोडिटी परचेज करते थे और इसकी इतनी, जैसे ही आपके प्राइस डिक्रीज होते हैं एक्स कमोडिटी के, वैसे ही जो क्वांटिटी ऑफ एक्स है वो इंक्रीज हो जाएगी। आप आर से मान लिया जाए कि किसी टी पॉइंट पर पहुँच जाओगे। उसके बाद यदि यहाँ पर जो ये इंक्रीज हुई है इनकम, यानी कि जो ऐसा लगा कि रियल इनकम उसकी इंक्रीज हो गई है प्राइस डिक्रीज होने के कारण से, अब वापस जो कंज्यूमर है उससे जो इसकी रियल इनकम है वो वापस ले ली जाएगी। जब वापस ले ली जाएगी तो जो ये आपकी जो ये लाइन थी बाद में जो ये हुई थी पी क्यू से पी क्यू वन, इसके हम पैरेलल एक दूसरी बजट लाइन लेंगे, क्योंकि आपको इस बात का भी ज्ञान है कि जब हमारी इनकम इंक्रीज या डिक्रीज होती है तो हमारी जो बजट लाइन है वो प्रॉपर शिफ्ट कर जाती है, ना कि स्टीप और फ्लैट होती है। तो यहाँ पर आप देखोगे जैसे ही आपसे इनकम वापस ली गई तो ये जो पी क्यू वन लाइन है वो हो जाती है आपकी एम एन, एम एन हो जाती है। अब यहाँ पर आप देखोगे कि जो ये पॉइंट है, जो स्टार्टिंग का पॉइंट है स्लस्की का, इसी पॉइंट से ये होकर गुजरती है। इसका मेन रीजन ये है क्योंकि अगर इस पॉइंट से आप इसको कट नहीं करोगे, अगर इधर से लोगे तो फिर आपका indifference curve सेम ही रहेगा, आप हायर indifference curve पर नहीं जा सकते। अब देखो आर से आप टी पर गए, अब जब आप इतना इसका, अ, कंज्यूम करते थे, प्राइस डिक्रीज होने पर आप इतना आपने इसका कंजम्पशन इंक्रीज कर दिया। मान लिया जाए कोई भी ये एल है, ये कोई पी है, आप पहले ओ एल के बराबर कंज्यूम करते थे, प्राइस डिक्रीज होने पर एल पी के बराबर। अब जैसे ही आपसे इनकम वापस ले ली गई तो आप क्या है, यहाँ पर ये कॉस्ट डिफरेंस के ऊपर बेस्ड है, ये जो इनका मेथड है वो कॉस्ट डिफरेंस के ऊपर बेस्ड है। कॉस्ट डिफरेंस का मतलब है कि जब प्राइस पहले थे उस प्राइस पर आप जितनी क्वांटिटी परचेज करते थे और जो प्राइस बाद में चेंज हुए हैं उसके ऊपर आप जो क्वांटिटी परचेज करते हैं उन दोनों की कॉस्ट में क्या डिफरेंस आया है। तो यहाँ पर बोला गया कि हिक्स के मेथड में कि आप इसी आर पॉइंट पर रहिए, लेकिन जब कोई भी कमोडिटी के प्राइस डिक्रीज होते हैं तो उसकी क्वांटिटी इंक्रीज होगी। ये मैं पहले बता चुकी हूँ, चाहे नॉर्मल गुड्स है, चाहे वो इंफीरियर गुड्स है, चाहे वो गिफिन गुड्स है, सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट का जो प्रभाव होता है वो नेगेटिव होता है। जब भी प्राइस डिक्रीज होंगे तो हम कमोडिटी की डिमांड इंक्रीज करेंगे। वो भले ही आप पढ़ते हो कि सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट किसी में लेस देन होता है, इनकम इफेक्ट ज़्यादा होता है, वो एक सेकेंडरी बात है। बस फर्स्ट बात ये है कि अपनी तरफ से सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट जो है वो इफेक्ट डालता है कि उस कमोडिटी को ज़्यादा कंज्यूम किया जाए। अब यहाँ पर आपने देख लिया कि आप आर से जब टी पर जाते हो तो ये होता है आपका प्राइस इफेक्ट। आर से टी यानी कि are to T जो है वो आपका प्राइस इफेक्ट है। जब आप टी से जब आपकी इनकम वापस ले ली जाती है तो आपकी बजट लाइन पी के वन से एम एन हो जाती है। तो ये जो एम एन लाइन है, अब ये जो एम एन लाइन आपकी हुई है, अब टी से एस पर जो आए हो यानी कि टी टू जो एस आए हो, ये आपका था प्राइस इफेक्ट, ये आपका है इनकम इफेक्ट। और जब आर से एस पर यानी कि आर से एस पर इसलिए आए आप, इस पॉइंट से इस पर इसलिए आए, ये पहले के कंपेयर में आपने इसलिए ज्यादा परचेज की है। मान लिया जाए कि यहाँ पर हम एच लिख लेते, ये आपने एल से एच इसलिए बढ़ाया है कि आप इस बंडल को ले, ना लेकर यहाँ पर इस कॉम्बिनेशन को ना लेकर ये कॉम्बिनेशन लेते हो। ये आपने इसलिए इंक्रीज किया है क्योंकि ये कमोडिटी एक्स कमोडिटी पहले के कंपेयर में सस्ती हो गई है। तो इसी कारण से यहाँ पर जो इसका indifference curve वो क्या हो जाएगा, शिफ्ट हो जाएगा। कारण ये है क्योंकि ये एक इसी लाइन से ये कट करता है, इसके बाद जो इसका एक डिफरेंस कर्व बनेगा वो हायर होगा। तो आपने देख लिया कि जो Slutsky Method है उसमें indifference curve चेंज होकर हायर indifference curve पर चले जाते हैं, इसलिए जो कंज्यूमर की यूटिलिटी है वो इंक्रीज हो जाती है। लेकिन हिक्स में ऐसा नहीं है, उसके सेम indifference curve पर आप रहते हो। Slutsky ने सब्स्टिट्यूशन जो इफेक्ट में आय को कंपनसेटिंग वेरिएशन से नहीं बल्कि कॉस्ट डिफरेंस से इंक्रीज और डिक्रीज किया है। Slutsky ने प्राइस इफेक्ट को दो पार्ट में डिवाइड किया, सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट, इनकम इफेक्ट। इस सेपरेशन के लिए उसने कॉस्ट डिफरेंस मेथड का ही यूज किया है। Thank you so much video को देखने के लिए। अब हम एक मोटिवेशनल कोट, कोट के साथ इसको, इसका समापन करते हैं कि कौन कहता है कि कामयाबी किस्मत तय करती है, इरादों में दम हो तो मंजिलें भी झुका करती हैं। तो ध्यान रखिए, आपके जैसे इरादे होंगे वैसा ही मुकाम आपको हासिल होगा। Thank you so much.